Hello dear pharma student, welcome to GDC PHARMA JOBS. आज हम Pharmacist की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आई हुई है गवर्नमेंट ऑफ west Bengal की ओर से। तो चलिए जानते हैं क्या कुछ है पोस्ट, किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है, क्या कुछ रहने वाली है पे स्केल, क्या है एज लिमिट और क्या है एप्लीकेशन फीस। तो सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। इससे पहले यदि आप चैनल में नए होंगे तो ज़रूर से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको अपडेटेड न्यूज़ फार्मा रिगार्डिंग हर वैकेंसी अपडेट मिलने वाली है GDC PHARMA JOBS channel में। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स तक भी इसे शेयर करें। तो ये जो वैकेंसी है गवर्नमेंट ऑफ west Bengal की ओर से आई हुई है, Pharmacist की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे हम, ठीक है, जिसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल होना स्टार्ट होगा फर्स्ट दिसंबर को, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट दिसंबर को स्टार्ट होगा फॉर्म फिलअप होना और जिसका एंड डेट है ट्वेल्थ दिसंबर, ठीक है, ट्वेल्थ दिसंबर को एंड डेट रहने वाला है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अब ये एप्लीकेशन फॉर्म की फीस की बात कर लें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है जो अनरिजर्व कैंडिडेट है उनके लिए मात्र हंड्रेड रुपीज़ है और जो कैटेगरी वाले स्टूडेंट है उनके लिए फिफ्टी रुपीज़ है। बहुत ही नॉमिनल पे मतलब की रखी गई है एप्लीकेशन फीस को। हम आते हैं डायरेक्टली, बहुत सी पोस्ट आई हुई है, हमें अपने Pharmacist के ऊपर आना है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे Pharmacist की आई हुई है, नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो वन पोस्ट यहाँ पर आई हुई है, ठीक है। अब देखिए, अब यदि बात करते हैं तो यहाँ पर पे स्केल क्या रहेगा, तो मंथली आपको मिलने वाला है ट्वेंटी टू थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर पे स्केल आपकी रहने वाली है, ठीक है। अच्छी यहाँ पर पे स्केल है, ट्वेंटी टू थाउजेंड दिया गया है। अब यदि मिनिमम एज की बात करते हैं तो ट्वेंटी वन ईयर से लेकर फोर्टी ईयर तक के जो स्टूडेंट हैं यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी की बा-, भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर दिया गया है कैंडिडेट को क्या होना चाहिए, टू ईयर का डिप्लोमा, मीन्स यहाँ पर डी फार्मा के कैंडिडेट रहने वाले हैं एलिजिबल, ठीक है। और जिनका जो रजिस्ट्रेशन होना चाहिए west Bengal में, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कहाँ होना चाहिए, west Bengal. इट मीन्स ये जो वैकेंसी है west Bengal वाले स्टूडेंट्स के लिए ही आई हुई है। अब यदि यहाँ पर दे दिया गया है साथ ही साथ जिनका जो वेटेज होगा हायर क्वालिफिकेशन में उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। और साथ ही होना चाहिए क्या, उनको बंगाली लैंग्वेज भी आनी चाहिए और कंप्यूटर भी उनकी स्किल होनी चाहिए। तो अभी तो हर ही स्टूडेंट को कंप्यूटर की नॉलेज होती है, एम एस ऑफिस हो गया, ये सारी चीज़ें वो रन कर ही लेते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, आपको डी फार्मा होना चाहिए, ठीक है, हायर क्वालिफिकेशन होगा तो ज़्यादा उनका वेटेज रहेगा। और साथ ही साथ कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर मतलब कि कंप्यूटर आपको चलानी आनी चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें रहने वाली है क्या यहाँ पर आपका। और साथ ही साथ ये भी दिया गया है, ये भी देख लीजिए, applicant must be permanent resident of west Bengal, ठीक है, वो परमानेंट रेसिडेंट होना चाहिए west Bengal की, west Bengal वाली ये वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो प्रिस्क्राइब्ड आपको फॉर्मेट दे दिया गया है, ये सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स आपके पास होनी चाहिए, आपके पास जनरली रहेगी ये सारी चीज़ें। जब आप फॉर्म फिलअप करने बैठे तो आप ज़रूर से इनको एक बार रीड आउट कर लीजिएगा और सारी चीज़ें अपने पास रखिएगा, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं कौन सी वेबसाइट में जाना है ये पूछेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। रहने को फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होने वाली है, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये दिया गया है W W dot B H health, ठीक है। ये जो आपका वेबसाइट है वहाँ पर जाकर आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना होगा। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो रिक्वायरमेंट है वो कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट पर रहने वाली है, परमानेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्चुअल रहेगी ये पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये रहने वाली है हालांकि गवर्नमेंट की ओर से, ठीक है, और ये कॉन्ट्रैक्चुअल है। तो ये सभी वैकेंसी जब कभी भी आती है तो ये ज़रूर से क्या होती है, आपके लिए बेनिफिशियल होती है। कब? जब कभी भी गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी आती है तो वहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा जाता है। तो यही सारी वैकेंसी है जो आपको देख पाएंगे, ये जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर गवर्नमेंट की ओर से आती है, इनका एक्सपीरियंस वहाँ पर बहुत हेल्पफुल रहता है। तो ऐसे भी जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर आती है वैकेंसी, उन्हें इग्नोर नहीं करना चाहिए, कहीं ना कहीं ये हमारे लिए बेनिफिशियल हो ही जाती है, ठीक है। तो ज़रूर से जो आपके फ्रेंड होंगे west Bengal के, ज़रूर से इन ये नोटिफिकेशन उन तक आपको पहुंचाना चाहिए। अच्छी यहाँ पर उनके लिए रिक्वायरमेंट है, रहने को वही पोस्ट है, पर क्या पता वो पोस्ट आपके लिए ही हो, है ना, जो west Bengal के कैंडिडेट है। तो ज़रूर से इस फॉर्म को भी आपको ध्यान देना चाहिए, चाहे वो कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर हो, ये कभी ना कभी आपको काम में आएंगी। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। All the best.